Hello everyone, welcome back to channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ बहुत ही बढ़िया और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही अलग तरीके का मटर का नाश्ता शेयर करने वाली हूँ। तो बिना देर के हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक पैन लेंगे, इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया, एक बड़ा चम्मच सौंफ और एक छोटी चम्मच हम डालेंगे जीरा। और यहाँ पर डालेंगे थोड़ी सी हींग, चार से पाँच काली मिर्च के दाने और इसे हम लो टू मीडियम फ्लेम पे हल्का सा रोस्ट करेंगे। इसमें से बढ़िया सी खुशबू आने लगे और ये हल्का सा चटक जाए, इसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे पैन को मैंने गैस से नीचे रख लिया है और ये देखिए, ये बहुत ही बढ़िया सा रोस्ट हो चुका है। तो अब इसे थोड़ी देर के लिए हम ठंडा कर लेंगे, प्लेट में फैला देंगे इसे इस तरीके से। अब इसे हम डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में और इसका हम दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। तो बस यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पाउडर बनके तैयार हो गया है। तो थोड़ा दरदरा ही रखिएगा तो टेस्ट अच्छा आएगा। अब चलते हैं अगले प्रोसेस पे। तो यहाँ पे एक पैन लेना है, इसमें डालना है एक चम्मच ऑयल, एक छोटी चम्मच ऑयल आपको डालना है। आप घी भी डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटी चम्मच सौंफ, सौंफ ज़रूर डालिएगा। अब इन दोनों को हम क्रैकल होने देंगे और फिर इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जिंजर को ग्रेट करके, अदरक को ग्रेट करके। और यहाँ पे ये हरी मिर्च का यूज़ करना है आपको। तो मैंने दो से तीन हरी मिर्च ले रखी, तीखी वाली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे यूज़ कीजिएगा। तो यहाँ पर इसे भी हम हल्का सा सौटे करेंगे, इसका कलर हमें बिल्कुल चेंज नहीं करना है, सिर्फ इसका कच्चापन निकालना है। देखिए ये भी हो चुका है और ये सारी प्रोसेस आपको मीडियम फ्लेम पे करना है ऑयल गर्म होने के बाद। अब इसमें डाल देंगे एक बड़ा बाउल मटर। तो ये फ्रेश मटर है, इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है छीलने के बाद। और बस अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम पे करेंगे और इसे हल्का सा हम करेंगे फ्राई। तो बहुत ही बढ़िया सा हमारा नाश्ता बनेगा, क्योंकि जब इस तो नाश्ता भी बहुत ही बढ़िया बनेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्लेम को आपको लो करना है और अब इसमें डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो मैंने एक चम्मच इसमें नमक ऐड कर दिया है और यहाँ पे मैंने डाला है थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, वरना आप इसे स्किप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें हरी मिर्च का टेस्ट ही बहुत बढ़िया आता है। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं कि मटर में ना थोड़ा सा पानी है, क्योंकि हमने इसे धुल के बाउल में रखा था ना, इस वजह से। और बस यहाँ पर इसे मैंने मिक्स कर दिया। इसमें हम कुछ पानी के छींटे डालेंगे, बस इसे हाथों में लेना है आपको और इस तरीके से छींटे डालना है। एक चम्मच के आसपास आपको पानी इसमें डालना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं डालना है। और अब आपको फ्लेम को लो टू मीडियम पे करके इसे कवर कर देना है दो से तीन मिनट के लिए। बीच बीच में आप इसे चलाते रहिएगा। तो यहाँ पे बस इसे हम चेक कर लेते तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मटर काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है और अभी इसमें मॉइस्चर है जो हमने पानी डाला था इस वजह से, और इसकी खुशबू बहुत ही बढ़िया सी आ रही है। बस आपको इस तरीके से स्पैचुला से आप इसे प्रेस करेंगे ना तो सारी मटर ये इस तरीके से दब जाएगी। तो आप चाहें तो इसे ठंडा करके छोटे वाले ग्राइंडिंग जार में डाल के हल्का सा दरदरा बना लें, या फिर मेरी तरह इस तरीके से आपको स्पैचुला से ही दबा के इसका इस तरीके से बना लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्योंकि हमें जो नाश्ता बनाना है उसमें ऐसे ही मटर का यूज़ करना है। अब एक चम्मच हम डालेंगे मसाला, जो हमने स्टार्टिंग में मसाला तैयार किया था।
वो मसाला ज़रूर डालिएगा, उसी से इसका टेस्ट आता है। तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने डाला है, छोटी चम्मच से दो चम्मच डाला है और लो फ्लेम पे अच्छे से इसे हमें मिक्स कर लेना है। ये स्टफिंग बनने में सिर्फ और सिर्फ चार से साढ़े चार मिनट लगते हैं। और अब इसके अंदर डाल देना है बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आती है और बहुत ही बढ़िया स्टफिंग महक रही, पूरा किचन महक रहा है। तो इस तरीके से एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, आप सबको ये नाश्ता बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो ये देखिए, इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, मसाला बहुत बढ़िया से मिक्स हो चुका है क्योंकि हमारा मसाला भुना था। अब इसे रखते हैं ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये ठंडा हो चुका है और मैंने इसे इस तरीके से इसकी बॉल बना ली। आपको भी इसी तरीके से इसकी बॉल बना के रेडी कर लेनी है। छोटी छोटी सी बॉल बनानी है, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसे रखते हैं साइड में और यहाँ पर मैंने लिया है एक बड़ा बाउल मैदा। इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, दो से तीन पिंच, ज़्यादा नमक नहीं डालना है। और इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप ऑयल, मान के चलिए तीन बड़ा चम्मच ऑयल डाला है। और अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। और जब इसे हम इस तरीके से बांधें ना तो ये बंधना चाहिए, ये देखिए इस तरीके से। अब इसमें हमें ठंडा पानी डालना है और ठंडा पानी डाल के इसका बढ़िया सा हमें डो रेडी कर लेना है। तो फ्रेंड्स, अगर पहली बार चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और अगर आपको वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिए। तो बस यहाँ पर देखिए, इसे फटाफट से हम डो इसका रेडी कर लेंगे। ये देखिए, इस तरीके का डो आपको लगाना है जिससे कि डो हमारा सेमी सॉफ्ट हो, ना ही बहुत ज़्यादा हार्ड हो और ना ही बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो। बस इस तरीके से इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए हमें इसे रेस्ट देना है। तो पाँच मिनट के बाद मैं इसे चेक कर लेती हूँ। ये बहुत ही बढ़िया सा रेस्ट ले चुका है। अब इसमें हमें नींबू साइज़ की बॉल लेनी है। इस तरीके से छोटी छोटी सी आपको बॉल्स बना लेने हैं। तो ये देखिए, और जो हमने स्टफिंग की बॉल बनाई थी वो इस तरीके की होनी चाहिए, ये छोटी होनी चाहिए और ये जो डो की बॉल है ये बड़ी होनी चाहिए। हाथों में हम थोड़ा सा लगाएंगे सूखा मैदा और इस तरीके से इसे हम फैलाएंगे। तो बहुत ही बढ़िया सा जो है ये बनता है और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। और क्योंकि सर्दियां हैं तो सर्दियों में मटर का नाश्ता खाना तो बनता है। तो इस तरीके से बस इसको हमें इसके अंदर रखना है और रखने के बाद इस तरीके से इसे कवर कर देना है। तो ये बहुत ही आसानी से बन जाता है। आप चाहें तो इसे इसी तरीके से फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा प्रेस कर दूंगी इस तरीके से। आपको बेलन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पर, बस आपको हथेलियों से इस तरीके से रखना है और हल्का सा इसे घुमा देना है इस तरीके से। ये देखिए, अगर आपसे ये नहीं बनता तब आप बेलिए, नहीं तो अगर आप इस तरीके से एक बार बना के ट्राई करेंगे ना, आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा और ये बहुत जल्दी भी बन जाता है। बस अब ऑयल को हमने रखा है गर्म होने के लिए और ऑयल जो है इस तरीके का गर्म होना चाहिए कि जब आप इसमें डालें कचौरियाँ तो वो ऊपर नहीं आए, उसमें बबल्स नहीं आए, बहुत ही धीरे धीरे से पकना चाहिए, मतलब कि मीडियम से भी हल्का सा कम गर्म होना चाहिए ऑयल। तो ये देखिए ऑयल अच्छे से अब धीरे धीरे गर्म होता जाएगा और जो हमारी ये कचौरियाँ हैं इनमें कलर आता जाएगा। तो स्टार्टिंग आपको टच नहीं करना है, उलट पलट के इसे बढ़िया सा फ्राई कर लेना है। लीजिए मटर की कचौरी हो गई है तैयार, जो कि बहुत ही खस्ता, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और सभी को पसंद आने वाली है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आज की recipe आप सबको पसंद आई होगी। फिर मिलते हैं किसी ऐसी ही recipe के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.